हेलो एवरीवन, मैं हूं Atin Randhawa और मैं आ गया हूं नई वीडियो लेके इस नई गाड़ी की जो कि है Toyota Hyryder जी वेरिएंट है। ये ग्रे कलर में आती है और कैसी लग रही है गाड़ी पहले आप ये मेरे को बताओ। अब नई गाड़ी है तो हर एक गाड़ी में हर एक चीज़ तो नहीं मिलती, हर एक गाड़ी की Positive भी होती है, negative भी होती हैं। नई गाड़ी में मेरे को क्या क्या चीज़ें अभी तक पसंद आई हैं और क्या क्या चीज़ें पसंद नहीं आई हैं वो मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और शायद कुछ ऐसी भी चीज़ें हों जो कि जिसकी आपको बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो और वो गाड़ी में नहीं मिलती हैं, तो आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा ना कि आपको किस गाड़ी पे जाना चाहिए। तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Positive की, फिर negative बोलेंगे, फिर Positive बोलेंगे, फिर negative बोलेंगे, फिर Positive बोलेंगे। तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया हुआ कि ये जी वेरिएंट है और ये जो है ये नॉर्मल वाला इंजन जो इसके स्पेक्स आती हैं, मतलब जो मारुति का इसमें फोर लीटर का इंजन आता है वो वाली है, ये प्योर हाइब्रिड वाली नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ जो मेरे को इस गाड़ी की पसंद नहीं आई वो है इसकी कीज़। ये देखो यार, मारुति के साथ Collaboration करके इस गाड़ी को बनाया गया, तो इसका ये मतलब थोड़ा ना कि मारुति की ये की उठा के बिल्कुल चेप दी जाए। ठीक है, इन्होंने लोगो अपना जरूर लगा लिया है टोयोटा का, लेकिन फिर भी यार ये बहुत ही मतलब हल्की क्वालिटी के जो कीज़ फील होती हैं, इसकी जगह जो इनोवा के लिए कीज़ यूज़ करते हैं या फिर फॉर्च्यूनर के लिए कीज़ यूज़ करते हैं उसको यूज़ करना चाहिए था ना। हाँ, अंदर की जो चिप वगैरह है वो आप वही रख सकते हैं जो इस गाड़ी में है, लेकिन वो कीज़ की थोड़ी सी क्वालिटी बढ़ जाती है क्योंकि यार है तो आपका ही प्रोडक्ट ना टोयोटा का। तो ये कीज़ ना मेरे को उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी है जितनी महंगी ये गाड़ी, क्योंकि सोलह लाख रुपए खर्च किया है इस गाड़ी के ऊपर। और किसी ज़माने में ना सोलह लाख रुपए की फॉर्च्यूनर आ जाती थी, मतलब बीस लाख की आती थी, सोलह तो नहीं एग्जैक्टली, लेकिन बीस लाख के आसपास फॉर्च्यूनर आ जाती थी। तो यार ये कीज़ को के लिए ना इतनी ज़्यादा कॉस्ट कटिंग नहीं करनी चाहिए थी कंपनी की। अब बात करते हैं इसका एक Positive की, वो है, वो भी है ये कीज से रिलेटेड ही, वो है कि इसमें बेस वेरिएंट से आपको keyless entry push start stop की ऑप्शन मिल जाती है, जो कि बाकी किसी गाड़ी में नहीं आता कि आपको बेस वेरिएंट से ही ऐसे फीचर दे दिए जाए। मतलब आप कुछ भी कर लो पर पुश स्टार्ट स्टॉप और कीलेस एंट्री जो आप बाहर से आफ्टर मार्केट फिट नहीं करवा सकते, या करवा भी लोगे, जुगाड़ कर भी लोगे, तो वो जो क्वालिटी जो कंपनी से लग के आती है वो नहीं मिलती है। तो ये चीज़ एक अच्छी लगी मुझे। अब फिर से एक negative की बात करते हैं, वो है इस गाड़ी की सीट कवर्स। तो सीट कवर ये जो है जेन्युइन एक्सेसरी का पार्ट है, आप देख सकते हो किस तरीके की यहाँ पे सीट कवर मिलते हैं। मतलब छह एयर बैग्स दिए गए हैं तो ट्रिगर करने में मुश्किल होती है, मैं समझता हूँ इस बात को, लेकिन यार टोयोटा अगर आपकी कंपनी से ही मैं सीट कवर डलवा रहा हूँ वो भी मेरे को इस तरीके के डालने पड़ रहे हैं। और इसकी मैं पीछे वाली सीट्स की भी आपको कवर की क्वालिटी दिखाऊं तो ये देखो कैसे दिख रहे हैं। मतलब अगर बाहर से काम करवाओ ना करोल बाग से भी, वो उसकी भी क्वालिटी जो होती है, ये क्वालिटी देखो ये कैसे ही उभर के आ रहा है, मतलब ये देखने में कैसा अजीब सा लग रहा है। यहाँ से आप देखो, ये टोयोटा से हमने जरूर लगवाया, टोयोटा की जेन्युइन एक्सेसरी जरूर है, लेकिन यार ये उतनी फील नहीं आ रही, उतनी लुक नहीं आ रही है। देखो किस तरीके का सीट कवर लग रहा है। अगर हम पैसे खर्च रहे हैं और टोयोटा से ही लगवा रहे हैं तो उनको थोड़ा इस चीज़ पे रिसर्च करनी चाहिए। मतलब जो इनकी छह एयरबैग वाली टॉप वेरिएंट आता है जिसमें साथ में कंपनी से ही लग के आती है सीट कवर, तो वो ऑप्शन क्यों नहीं देते, वो सीट्स की ऑप्शन क्यों नहीं देते आप कस्टमर को कि यार उसकी क्वालिटी तो अच्छी है ना, तो वो भी ऑप्शन एक कस्टमर के पास होनी चाहिए यार, क्योंकि इतने पैसे खर्चने हैं तो आ, सीट कवर भी आदमी लगवा रहा है तो यार थोड़ी अच्छी क्वालिटी का आप दो ना, क्यों ऐसा कर रहे हो कि बाहर जो आफ्टर मार्केट जो सीट कवर है उससे भी बेकार क्वालिटी का ये मेरे को लग रहा है देखने में। तो अब बात कर लेते हैं इसके एक Positive की, जो कि है ब्लू कट ग्लासेस इसमें आते हैं। तो ये आप ग्लासेस देखोगे यहाँ पे आपको ग्रीन कलर का टिंट दिख रहा होगा ऊपर व्हाइट, तो इसमें ये ग्रीन कलर का जो टिंट है ये एक अच्छी क्वालिटी के ग्लासेस इसमें दिए गए हैं, जो कि अच्छी बात है। मतलब धूप वगैरह से ये खुद से ही थोड़ी सी प्रोटेक्शन देता है। और जैसे ग्रीन फिल्म लगा लेते हैं, ब्लैक फिल्म लगा लेते हैं, वो तो चलो उसका तो चलान होता है, लेकिन इस चीज़ का कोई चलान नहीं है, जो कि अच्छी बात है। इसका एक और Positive बता देते हूँ, क्योंकि negative अभी जो है मेरे खत्म हो चुके हैं, जितने negative मेरे को अभी तक फील हुए हैं नई गाड़ी में वो मैंने आपको बता दिए हैं। जैसे जैसे ये गाड़ी पुरानी होती जाएगी, इसको यूज़ करेंगे, कोई और negative निकल के आएगा तो मैं वीडियो में बता दूंगा। तो अभी Positive की तरफ चलते हैं। तो इसमें Positive ये है कि पीछे की तरफ भी आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक मिल जाती है। नॉर्मली गाड़ियों में क्या होता है, सिर्फ फ्रंट में दो डिस्क ब्रेक होती है, और क्रेटा वगैरह या सेल्टोस वगैरह को की भी बात करें तो उसमें भी पीछे की तरफ जो है डिस्क ब्रेक नहीं आते हैं, सिर्फ टर्बो वेरिएंट में आती हैं, लेकिन बाकी सारे वेरिएंट में नहीं आती। इसमें बेस वेरिएंट से आपको ऑल फोर डिस्क ब्रेक मिल जाती है, तो ये बहुत ही बढ़िया बात है। अब चलाने के मामले में भी ना, जब आप चला भी रहे हो उस गाड़ी में तो कोई भी वाइब्रेशन नहीं है, कोई आवाज़ नहीं है। अभी शीशे खुले हुए हैं तब भी आ, मतलब ये चीज़ तो हमने फर्स्ट टाइम ही नोटिस कर ली थी जैसे ही हम डिलीवरी लेके आए थे, तो कि गाड़ी बहुत ज़्यादा साइलेंट है, शीशे बंद करके तो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती बाहर की, तो वो भी एक बहुत ही अच्छी चीज़ है उस गाड़ी की। तो बस फिलहाल तो यही थे इसके Positive और negative जो मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आए या जो बहुत ज़्यादा बेकार लगे वो चीज़ों के बारे में। बाकी जल्दी ही इस गाड़ी का ड्राइव रिव्यू भी आने वाला है, जो कि मैं अभी शूट कर लूंगा। साथ ही में इसकी नाइट ड्राइव कैसी मतलब परफॉर्मेंस है, कैसी इसकी हेडलाइट की परफॉर्मेंस है, उसके ऊपर भी जल्दी वीडियो आने वाली है। और कौन कौन से टॉपिक पे आप इस गाड़ी के बारे में वीडियो देखना चाहते हो वो भी आप मेरे को COMMENT करके बताते रहना। एक साथ तो वीडियो नहीं आएंगी, लेकिन हाँ बारी बारी करके सबके टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊंगा। बाकी कैसी लगी ये वीडियो मेरे को COMMENT करके बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।